Good morning student, welcome to Asha National English School and Good Shepherd Education Center. I am Asha Agnihotri. I will teach you computer online class for class third student. आज हम लोग यहाँ से रीड करते हैं entering MSW logo commands. Entering MSW logo command. MSW means Microsoft Window logo commands. आज इसके बारे में हम लोग रीड करते हैं। Click inside the input box and type FD 80. FD is the short form for forward. Press enter to execute the command. Now type RT 90. RT is the short form for right and press enter again. MSW logo command में इनपुट बॉक्स के अंदर क्लिक करेंगे और एफ डी एट्टी टाइप करेंगे। F D means forward, F D forward, ये एफ डी का शॉर्ट फॉर्म है जो टर्टल को आगे के लिए बढ़ाता है। कमांड को एग्जीक्यूट करने के लिए इंटर की प्रेस करेंगे। अब टाइप करेंगे R T ninety. R T का मीन्स राइट, ये राइट टर्टल राइट मूव करेगा। इसको आपको एंगल बताना पड़ता है। ये 90 डिग्री इसको मूव करेगा और फिर इंटर की प्रेस करेंगे। अब स्क्रीन में टर्टल का मोमेंट देखेंगे। अब इनपुट बॉक्स में दिए गए निम्न कमांड को टाइप करेंगे। You will see the movement of the turtle on the screen. Now type the following command given in the input box. Input box से यहाँ पे कमांड बॉक्स में कमांड टाइप करेंगे और उसके बाद इस कमांड को देखेंगे। After each command press enter, you will get a square on the screen. ये देखिए प्रोग्राम है स्क्रीन में टू मेक ए स्क्वायर। हम लोग कमांड विंडो में टाइप करेंगे command F D eighty. F D का मीन्स है फॉरवर्ड 80। आपका टर्टल यहाँ पे होगा, इसको आगे की तरफ बढ़ाने के लिए, फॉरवर्ड करने के लिए, और कितने स्पेस आगे जाए 80, तो ये हमने 80 दिया है, ये आप फॉरवर्ड होगा। टर्टल स्क्रीन में इस तरह से होता है।
आपने एफ डी एट्टी दिया तो ये आगे इतना जाएगा। और उसके बाद आपने आर टी नाइन्टी, यहाँ पे आपको स्क्वायर बनाना है तो हमें 90 डिग्री का एंगल लेना पड़ेगा। और भी एंगल 45, 30, 120 ले सकते हैं, लेकिन स्क्वायर बनाने के लिए आपको 90 डिग्री का लेना है। तो ये यहाँ पे आप मूव करें, उसके लिए हम लोग आर टी कमांड देते हैं। यहाँ पे फिर टर्टल इस तरह मूव कर जाएगा जब आर टी करेंगे 90, लेकिन ये आगे नहीं बढ़ेगा। इसके लिए आपको फिर एफ डी कमांड देनी पड़ेगी, तब ये एफ डी एटी, फिर हमने एफ डी एटी कमांड दी है, तब ये आगे मूव करेगा। फिर उसके बाद आपको फिर यहाँ पे इसको मूव कराना है 90 डिग्री में स्क्वायर बनाने के लिए। तो यहाँ पे इसके करने के लिए फिर हम लोग आर टी नाइन्टी देंगे। यहाँ पे आर टी नाइन्टी मूव तो कर जाएगा, लेकिन ये आगे बढ़ेगा नहीं। फिर आपको एफ डी एटी कमांड देना पड़ेगा। इसी तरह यहाँ पे फिर मूव करने के लिए आपको यहाँ पे आर टी कमांड देना पड़ेगा। यहाँ पे मूव करें और फिर उसके बाद एफ डी कमांड देना पड़ेगा। इस तरह से एफ डी आर टी हम लोग देंगे कमांड। ये देखिए कमांड दी हुई है, ये रन करेगा और आपका आउटपुट ये स्क्वायर स्क्रीन में इस तरह से बन जाएगा, लेकिन ये शो करेगा। अगर आप चाहते हैं ये टर्टल ये निशान ना आए तो आप कमांड देंगे H T, H T command देने से हाइड टर्टल, तो ये टर्टल ये, ये है, ये निशान गायब हो जाएगा और स्क्रीन में आपको आउटपुट स्क्वायर का बना हुआ शो करेगा। इस तरह से हम लोग ड्रा करते हैं इसमें। ये स्क्वायर है और भी हम लोग प्रोग्राम बनाते हैं इसमें। इसी तरह ये कमांड्स का यूज़ करते हैं। ये देखिए यहाँ कमांड दी थी यही और इसका ये यूज़ किया था, या आउटपुट ये आया था। Exit loop, you can exit logo in any one of the following way. Type bye in the input box and press enter key या और क्लिक फाइल एग्जिट। लोगो से बाहर आने के लिए दो तरीके हैं। इनपुट बॉक्स में बाय टाइप करेंगे या और इंटर की प्रेस करेंगे, या फाइल मेन्यू, ये देखिए फाइल मेन्यू है, फाइल एडिट करके यहाँ पे मेन्यू होता है, इस तरह से फाइल एडिट व्यू करके है मेन्यू, इस पर क्लिक करेंगे और एग्जिट कमांड पे क्लिक करेंगे और इंटर करेंगे तो हम लोग लोगों से बाहर आ जाएंगे।
ये आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अब इसकी एक्सरसाइज और क्वेश्चन आंसर हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। See you tomorrow next class. Bye, thank you.